इस मूवी का स्टार्ट होता है और स्टार्ट में हमें एक लड़की दिखाय चाती है जिसका नाम जेन था जेन स्कूल जा रही थी जो वो स्कूल चाती है तो उसके फ्रेंट उसकी हालत के बारे में पूछती है कि तुमने अपना क्या हाल बनाया हुआ है और तुम्हारे बाल क्यों बिख रहे हुए है क्या आज भी तुम जंगल गई थी इसके बाद हमें क्लास में स्टॉडेंट्स को दिखाया जाता है जो इनके टीचर इनके सामने इनका एक टेस्ट रुखते है सब स्टूडेंट्स के अच्छे मार्क्स नहीं थे सिवाए जेन के अब जेन की फ्रेंट टीचर से कहती है कि आप ये कोस्टन्स हमें तुबारा कब समझाएंगे और तुबारा टेस्ट कब लेंगे टीचर कहता है कि ये questions दुबारा मैं तुम लोगों को नहीं समझाऊंगा वो कहती है कि आपने हमें एक ही दफ़ा समझाया था यहाँ पर टीचर बोर्ट पर एक question लिखता है और जेन को solve करने के लिए कहता है जेन आती है और question solve कर देती है अब सभी जेन की इस बात पर हैरान हो गए थे क्योंकि जेन नहीं लेक्चर सिर्फ एक की दफ़ा लिया था और पूरा question असानी से solve कर दिया है अब सभी students ये कह रहे थे कि टेस्स को दुबारा recall किया जाए मगर टीचर कहता है कि अगर इसने solve कर लिया तो आप लोग solve क्यों नहीं कर सकते मैं दुबारा टेस्स नहीं लूँगा इसके बाद हमें जेन और इसकी फ्रेंड्स को दिखाया जाता है जो आपस में डिसकस कर रहे थे मैट्स टीचर के बारे में जेन की फ्रेंड उससे कहती है कि तुम मैट टीचर से चाकर कोहू कि वो हमारा टेस्स दुबारा ले वो कहती है कि ऐसा इसलिए अगर मेरी मॉम को ये बात पता चल गई कि मेरे मांक्स अच्छे नहीं आए है तो वो मुझे बहुत जादा गुसा करेंगी अब साथ ही हमें जेन की एक और फ्रेंड को दिखाया जाता है जिसके बलॉंड हेर है वो भी जेन से कहती है कि तुम मैट टीचर से चाकर दुबारा रिक्वेस्ट करो वो कहती है कि अगर मेरे मांक्स अच्छे नहीं आए तो मुझे गेम से निकाल दिया जाएगा जेन की फ्रेंड फुटपॉल केम की बात कर रही थी और जब ये सब लोग मिलकर उसको इंसिस करते है जेन रेडी हो जाती है टीचर से जाकर बात करने के लिए दूसरी तरफ हमें इनकी एक सपोर्ट टीचर भी दिखाय जाती है जो सबका मैसकोट के लिए टेस्स ले रही थी अब मैं यहाँ पर आपको बता दू कि मैसकोट उसको कहा जाता है जो मैच के दुराने खोल अपने उपर चढ़ाया जाता है जो जोकर्स को पहने हुए देखते है अब उनकी टीचर कहती है यानि कि जो अच्छा परफॉर्म करेगा उसको मैसकोट पहने दिया जाएगा अब इनके ग्रूप में एक फ्रेंच लड़का भी है जो इस मैसकोट को पहनना चाता है ये लड़का वो मैसकोट पहनना चाता है मगर वो अच्छा परफॉर्म नहीं करता इसलिए टीचर कहती है कि वो लड़का मैसकोट नहीं पहनेगा एक और लड़का अच्छा परफॉर्म करता है उनके टीचर कहती है कि ये लड़का मैसकोट पहनेगा उस लड़के का नाम Brody नेक्स सीन में हमें जेन को दिखाया जाता है जो मैस टीचर के पास दुबारा जाती है रिक्वेस्ट करने के लिए कि वो उनका टेस्ट दुबारा ले ले उनके टीचर विंडो से बाहर देख रहे थी तो उनको ये बात पता चल गई थी कि जेन के फ्रेंड ने भेजा है उसको रिक्वेस्ट के लिए उस डूब में हमें एक ट्वाइब भी दिखाया जाता है जिसने हैबर पकड़ी हुई थी पहले तो ये दोनों इस ट्वाइब के बारे में बात करते हैं जेन जिब टीचर से कहती है कि टेस्क को तुबारा लें तो उनको इस बात पर गुस्सा आजाता है वो जेन से कहते है कि तुमें कच्छी स्टूडेंट हो लेकिन तुम अच्छा परफॉर्म नहीं करती इसलिए कि तुम ये सोचती हो कि शायद तुम्हारे फ्रेंट्स पुरा ना सोचें वो कहेंगे कि देखो ये कितना ज़्यदा बढ़ती है वो जेन से कहते हैं कि तुम 96 से ज़्यदा भी मार्क्स ले सकती थी तुम 100 मार्क्स भी ले सकती थी तो तुमने 96 मार्क्स क्यों लिए इसके इलावा वो जेन से कहते हैं कि तुम क्लास में नोर्स भी नहीं बनाती हूं तो टीचर उसके नोर्स चेक करते हैं लेकिन उन नोर्स में कुछ भी नहीं लिखा था अब जेन कहती है कि मैं इसलिए नहीं बनाती कि मुझे जरूरत नहीं हैं मैं चलास में अच्छा पर्फॉर्म करती हूं वो कहते हैं कि तुम इन एडियर से जदा अच्छा पर्फॉर्म करती हो वो उसको समझाते हैं कि दो तरह के लोग होते हैं एक वो इनसान जिनके पास हैमर होती है दूसरा वो इनसान जिनके पास किटार होता है अब जिनके प इनसान बनो जो हैमर पकड़ता है और अपने लिए कुछ अच्छा बनाता है। इन सब में अब वो उस पर बहुत ज़्यादा गुस्ता कर रहे थे। अब वो बाहर आ जाती है और काफी सदा रोती है क्योंकि वो काफी सदा अनकमफरेबल फील कर रही थी पर दोस को बताती है अब फैट की दोस्त उसको प्रिंसिपल के पास लेकर जाती है। अपने दोस्त के कहने पर फेट प्रिंस्पल के पास जाकर मैट टीचर की शिकायत करती है। वो उनसे कहती है कि मैट टीचर मेरे साथ अच्छा बिहेव नहीं करते। वो कहती है कि वो मुझ पर बिला वज़ा गुस्सा हुए। अब ये बातें प्रिंस्पल को बहुत जादा अच्छीब लगती है। तब ही फेट के दोस्त प्रिंस्पल से कहती है कि मेरे फादर हैट पूर्ट के मेंबर है। अकर मैं उन्हें ये शिकायत लगाऊंगी तो वो बहुत जादा गुस्सा होंगी। और अगर आप हमारी बात नहीं सुनेंगे तो आपको भी स्कूल से निकाल दिया जाएगा। अब प्रिंस्पल इनकी बात मानने के लिए तैयार हो जाता है। अब नेक्स सीन में हमें फुटबॉल मैच दिखाया जाता है। जहाँ पर उनके क्रूप के मेंबर हार जाती है। और इसी सीन में फुटबॉल मैच के दौरान पर प्रिंच दोस्त को दिखाया जाता है। बुरूडी ने मेशकोर्ड पहنا हुआ था और इनके दोस्त ने मेस्कोर्ड नहीं पहना हुा था। यहां पर इन दोनों की लड़ाई होती है जहां पर बुरूडी इनके फ्रेंच फ्रेंड को एक पंच मारता है। नेक्स सीन में हमें ये दिखाया जाता है कि सब फ्रेंड्स इनकी सपोर्ट टीचर की विस्की चुराने की बात कर रहे होते हैं। एक्चली में इनकी सपोर्ट टीचर के पास एक माग होता है और उसमें हमेशा विस्की होती है। यहां पर जेन की फ्रेंड इन सब को बताती है कि उसके ओफिस में एक ड्रॉर है जहां पर विस्की की बहुत सारी बाटल्स पड़ी है। अब इनके क्रॉप का एक लड़का जिसका अलिस है वो इनसे कहता है कि इस फ्राइडे नाइट हम सपोर्ट टीचर की सारी विस्की की बाटल्स चुरा लेंगे। मगर तब ही जेन की करली हेर वाली फ्रेंड कहती है कि कैमरास का क्या। इनसे कहती है कि स्कूल की सिक्यूरटी पहले से ज़दा सक्त हो गई है। तब ही जेन कहती है कि कैमरास को हैक कर लिया जाएगा। वो इन सब को बताती है कि मुझे कैमरास को हैक करना आता है। अब नेक्स फ्राइडे ये सबी स्कूल पहुच आते हैं विस्की चुराने के लिए जहाँ पर ट्रॉर में इने अच्छी खासी विस्की मिल जाती है। ट्रॉर में इने स्पोर्ट टीचर की विस्की मिल जाती है जो कि काफी सदा बड़ी थी। दूसरी तरफ हमें जेन को दिखा जाता है जो कि सबी कैमराज को आफ कर देती है। इसके बाद ही लोगे केम खेलते हैं और पूछते हैं कि कौन किसको कितने पैसों में मार सकता है। इसमें जब जेन से पूछा जाता है तो वो कहती है कि मैं कभी भी किसी को नहीं मारूंगी क्योंकि ऐसी सारी जिंदगी मुझे उस बात का गिल्ट रहेगा अब सभी लोग मिलकर स्कूल में इंजॉाइग कर ही रहे थी तब ही इनका एक फ्रेंच फ्रेंट वाश्रूम जाता है और उसको वॉमिट होती है तब ही हमें वाश्रूम में मैसकौट पहना हुआ एक आदमी दिखाई देता है जिसने के हाथ में हैमर पकड़ा हुआ था इस आदमी ने वही कॉस्ट्यूम पहना हुआ था जो उस दिन ब्रूडी ने पहना हुआ था और ये तो हम देखी चुके हैं कि ब्रूडी और इस फ्रेंच वाई की लड़ाई हुई थी उस दिन मैच वाले दिन अब ये सब ही वहाँ पर बातें कर रहे होते हैं तब ही चेंट की वह फ्रेंच जिनके ब्रॉड हीर है ये लड़की उस फ्रेंच वाई को पसंद करती है अब जब वह वाश रूम आती है तो वह देखती है उस फ्रेंच वाई की टेत हो चुकी تھی किसी ने उस लड़के का मरडर कर दिया था तब ही सबी वाश्रूम आ जाते हैं और उस ब्लॉंड हेर वारी लड़की से पूछते हैं कि तुम क्यों रो रही हो इसके बाद एलिस भी वाश्रूम जाता है और सब को बताता है कि फ्रेंच बॉय का मर्डर हो चुका है ये सबी बहुत साथा डर गए थे अब एलिस कहता है कि हमें यहां से भाग जाना चाहिए तब ही वो लड़की जिसके ब्लॉंड हेर थे वो एलिस से कहती है कि हम ऐसे इसको छोड़कर नहीं जा सकते और एलिस इसको कहता है कि जिसने भी इसको मारा है वो अभी यहीं परोगा और वो हमें भी मार सकता है हमारा यहां से चले जाना जरूरी है इसके साथ तो जो होना था वो हो गया अब यह लोग उसको किसी तरह मना कर वहां से भागने की कोशिश करते हैं अब ये blond hair girl सब को बताती है कि मैंने broody को यहाँ पर देखा था और उसने वो ही mess court पहना हुआ था और उसी ने french को मारा है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थी और कहती है कि मैं broody को मार दूँगी और वो साथ ही window तोड़ने की कोशिश भी कर रही थी पपी जेन उसको बताती है कि ये window नहीं तूटेगी क्योंकि ये बुलिट प्रूफ है ये सभी लोग पूरी तरह से school में फस चुके थे क्योंकि सभी doors भी बंदो गए थे और windows भी बुलिट प्रूफ थी इन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि अब ये सब लोग यहां से बाहर कैसे जाएंगे लेकिन blonde hair girl इन सबसे कह रही थी कि जैसे ही broody आएगा हम सब उसको मार देंगे उससे keys ले लेंगे और हम सब इस school से बाहर चले जाएंगे जेन इन सबसे कहती है कि आज Friday night है सेचर डे को सकूल साफ करने वाला आएगा वो रूम को खोलेगा तब तक हम वेट करते हैं मकर कोई भी उसके आइडिया पर राजी नहीं था वो सब लोग यहां से भागना चाहते थे जेन की करली बालो माली ब्रेंट कहती है कि मैं तो किसी से बदला नहीं लूँगी अगर तुम चाहती हो कि मैं ब्रूडी से बदला लूँगी और उसको मार कर यहां से जाऊंगी तो ऐसा नहीं है मैं तो सिर्फ यहां से भागना चाहती हूँ किसी भी तरह से इसके पाद ये स्कूल के सभी डॉर्स को चेक करते हैं कि क्या पता कोई डॉर अनलॉक हो और हम बहां से भाग सकें मगर कोई भी डॉर अनलॉक नहीं था सभी डॉर्स लॉक हो चुके थे और उन डॉर्स की कीज इनके पास नहीं थी एलिस इन से कहता है कि हम बेंट से बाहर चा सकते हैं मगर ब्लॉंड हेर गरल कहती है कि मैं तो ब्रूडी से बद्ला लेकर चाऊंगी मैं तो उसे मारूंगी एलिस उसे कहता है कि क्या पता वो ब्रूडी ना हो क्या पता वो हमारी स्पोर्ट टीचर हो क्योंकि एक लड़के ने स्पोर्ट टीचर की डायरी पड़ी थी और उसमें काफी वेर्ड किसम की चीज़ें लिखी हुई थी वो ब्लैक मैजिक करती है क्या पता वो ही हमें मरवा रही हो पिर किसी तरह ब्लॉंड हेर गरल को मनाते है और वहां से भागने के तयारी करते है पर तब ही इन्हें वो ही आदमी नजर आता है हैमर के साथ जिसने के मैसकोट कॉस्चुम पहना हुआ था अब ये लोग तो उससे भाग रहे थे मगर वो ब्लॉंड हेर गरल उसको मारना चाहती थी अब वो उसको मारने के लिए जब आके बगते है तो वो आदमी उस ब्लॉंड हेर करल को भी मार देता है वहाँ चेन की करली बालो वाली फ्रेंड की टांग भी इंजर हो गई थी ये लोग उसको पकड़ कर एक रूम में ले जाते हैं ये लोग अपनी तरफ से उस रूम में छुप रहे थे मगर वो किलर तो वहाँ भी आ गया था अब चेन और एलिस आपस में बातें कर रहे होते हैं तब ही किलर पीछे से आकर एलिस को भी मार देता है और एलिस भी मर जाता है एलिस के मरने के बाद चेन बहुत साथ हो गई थी अब चेन अपनी फ्रेंड को ले कर यहां से किसी तरह भागती है उसको सुपोर्ट करती है और किसी तरह उसको लाइबरी तक ले जाती है इसकी फ्रेंड इस से बार बार पूछ रही थी कि एलिस कहां पर है लेकिन ये बार बार रोई जा रही थी जेन की फ्रेंड ये समझ गई थी कि एलिस की भी देथ हो चुकी है अब उसको गुस्सा आ जाता है वो जेन से कहती है कि ये सब तुम्हारी वज़ा से हुआ है तुम्हें मेरे साम ने आकर हैपलेस बन गई थी कि टीचर कर रही है जेन इसको कहती है कि इसमें मेरी क्या गलती है मेने तुम्हें मना किया था कि हमें प्रिंस्पल को शिकायत नहीं करनी चाहिए मगर तुम ही ने मुझे कहा था कि कम्प्लेन करते हैं जेन की फ्रेंड अप काफी सदा गुसा हो गई थी और उसने सारा प्लेम जेन पर डाल दिया था साथ ही वो जेन को कहती है कि तुम एक पिचारी लड़की हो और तुम कभी भी मेरे जैसी नहीं हो सकती वो उसको कहती है कि अगर मैं नहोती तो तुम्हारा तो कोई फ्रेंड भी नहोता उसकी बातों से उसको अंतासा हो जाता है कि वो उससे जलती है वो जेन को बार बार धका दे रही थी और उसको कहती है कि तुम भी चारी हो यहां पर जेन को गुसा आजाता है यह उसको धका देती है जिसके बाद इसकी फ्रेंड नीचे गिर जाती है उसकी डेथ हो जाती है इसके बाद जेन उसी रूम में जाती है जहाँ पर मैस्टीचर इनकी क्लास लेते थे जैसे ही वो उस रूम में जाती है वहाँ पर उसको मैस्टीचर नजर आते है जो के बहुत ही अच्छे मूड में थे जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो और वो जेंसे कह रहे होते हैं मैं ऐसा करना कुछ भी नहीं चाहता था लेकिन तुमने मुझे मजबूर किया कि मैं ऐसा करता और मैं तुमें सिखाता लेकिन आज तुमने अपनी फ्रेंड को धका दे दिया और मैं हमेशा चाहता था कि तुम इस हैमर को पकड़ो इसके बाद वो ट्रायर से कुछ चीज़े ठोडने लगते हैं और ट्रायर से एक पैंसिल निकालते हैं तो कहते हैं कि उस दिन तुम से ये पैंसिल गिर गई थी ये वो ही पैंसिल है और आज मैं तुम्हें ये दे रहा हूँ अब तुम अपनी कदर करो और अपने अंदर के टैलेंट को पहचानो जेन अब जब ये पैंसिल पकट रही होती है तब ही वो इस पैंसिल से उस पर अटेक कर देती है और कीज लेकर वहां से भाग जाती है यानि कि कीज से स्कूल का डोर उपन करकर बाहर चली जाती है बाहर उसके मुबाइल के सिटनल आ रहे थी वो कॉल करने लगती है हेल्प के लिए मगर वो ही पीजे से टीचर आ जाते हैं और उसको मारने की कोशिश करते हैं कर ये उन से बचकर भाग जाती है और जंगल में पहुँचकर एक दरक्त पर चल कर बैट जाती है पर तब ही जब ये टीचर उसको ढूरने जंगल में जाते हैं तो उस दरक्त की शाग तूट जाती है और ये नीचे उसी टीचर के पास गिर जाती है इसने वो पैंसिल उस टीचर की आँख में मारी थी इसलिए उस टीचर की आँख सक्मी थी अब ये तुबारा से उसकी उसी आँख पर मारती है और फॉरण से हैमर पकर कर उसका मर्डर कर देती है लास सीन में हमें ब्रूडी को दिखाया जाता है और अपनी कार का शीशा नीचे करता है और देखता है तब ही वहाँ पर हमें दो और आदमी भी दिखाया जाते हैं जो देखते हैं कि चेन हैमर पकड़े हुए जंगल से आ रही है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है